Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे pakistan की मशहूर पत्रकार Arzoo Kazmi जी, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पे खास नजर और गहरी पकड़ रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
इस वक्त अभी तक मुझे pakistan में किसी के मुंह से मैंने pakistan के परमानेंट जो इश्यूज हैं उनके बारे उनको डिस्कस डिस्कस करते नहीं देखा गया। आज जब मैं सुबह उठा तो सबसे बड़ी खबर यही थी और उसमें कुछ भी नहीं कि मरियम नवाज साहबा पुलिस का यूनिफॉर्म पहनकर पासिंग आउट परेड में क्यों गई। और यार चली गई तो तुम्हारा क्या लेती है यार, अच्छा हुआ है बुरा हुआ है, इस पे इसके ऊपर पूरी कौम जो है वो 25 करोड़ लोग वो, वो, वो तड़पते फिर रहे हैं सारा दिन, पता नहीं क्या कैसे लोग हैं। वो अपनी अपनी हालत देखो यार, अपने कुछ इकोनॉमी की बात करो, कोई अकल की बात करो। वो यूनिफॉर्म वो उसने नीचे मिलिट्री के शूज पहने थे, सारी कौम इसके पीछे लगी, बेवकूफ, पता नहीं मेरी तो समय से बाहर है।
सर अभी तो सर खाली लोग हैं ना, खाली बैठे रहते हैं। लेकिन सर यहाँ पर वो जो ईरान के प्रेसिडेंट आए थे, उनके जाने के बाद गैस पाइपलाइन के ऊपर भी काफी बात हो रही है कि करेंगे कैसे, क्योंकि अमेरिका ने तो वार्निंग दे दी है और इन्होंने सात सौ मिल-, सात सौ बिलियन रुपीस सर खा गए ये जमा करके टैक्स पेयर्स के।
मैं आरजू टैक्स मैं कहता हूं एक चीज, कुछ चीजें लेकिन दबे पांव करते हैं। हमारे शहबाज शरीफ साहब ने अगले दिन एक बात की है, दो तीन चीज मैं बातें डिस्कस करना चाहूंगा, लेकिन इनको थोड़ा सा मजीद कर। इन्होंने कहा कि जिन लोगों को हम बोझ बोझ समझते थे आज हमसे तरक्की कर चुके, बांग्लादेश पे इशारा था। भाई सबसे पहले तो अपनी गलतियां एक्सेप्ट करें, कौम के सामने खड़े होकर कि हमने गलती की थी यार, हमने जुल्म किया है, हम हमसे गलती हुई आगे चलेंगे, हम माफी मांगते हैं। वो माफी मांगना, वो कहते थे बांग्लादेशी हमसे माफी मांगते।
बिल्कुल।
दूसरा, आपके जो अफगानिस्तान के अंदर आपके एम्बेसडर साहब हैं, उन्होंने वहां भी ये स्टेटमेंट दी है, खुल के नहीं देते लेकिन दबे दबे बातें बातें करते हैं। उन्होंने कहा जी तीन जंगें Bharat से लड़ी हैं, हमने आज तक अपना जानी नुकसान इतना वहां नहीं हुआ जितना अफगानिस्तान के साथ हमारा हो चुका है। आपकी गलत पॉलिसीज थी, उसका मानते क्यों नहीं? बिल्कुल मैं मिसाल ये दे रहा था, ईरान के साथ जिसने ये डील की थी उसको पता नहीं था कि हम अमेरिकन टुकड़ों में पल रहे हैं, उसको पता नहीं था इस बात का कि अमेरिका इस पे एतराज करेगा, सैंक्शंस थी। आज यहाँ पे कई मैं देख रहा हूं, कहते जी Bharat तेल लेता है रशिया से तो उसको तो अमेरिका कुछ नहीं कहता। और यार वो उनके घुटनों में तो नहीं पड़ा, वो आईएमएफ के कर्जे तो नहीं ले रहा उनसे भाई।
वो तो इंडिपेंडेंट है, उनका फॉरेन रिजर्व देखो, उनके साथ कंपेयर अपने आप को क्यों करते हो, शर्मिंदा करते हो उन लोगों को वहां। तो आपने सुबह शाम जो है मांग के कर्जा और टुकड़े मांग मांग के खाने होते हैं, तो फिर जहां से पैसा आता है सात कंडीशंस आती हैं उनकी, सात शीटें आती हैं। आपका बजट आईएमएफ बनाता है, वो आपको बताएगा दिन में रोटी एक दफा खानी है कि दो दफा खाना खाना है, क्योंकि पैसा उनका है, पैसा उनका है।
हम्म।
आप कहते हुए हम उनसे नहीं पूछता, इनसे नहीं पूछता। इस वक्त अमेरिका इसराइल को असला दे रहा है खुद, वो आपको कहते हैं हम असला आपको पाइपलाइन भी नहीं लेने देंगे, आपको मिसाइल, आपके जो चाइनीज और बेलारूस की कंपनियों पे उन्होंने सैंक्शंस लगाई है, लगाने का हक है उनका, क्योंकि सारे फ्रॉडिये जो बैठ के खाते हैं, बेलारूस भी इसी तरह का ही है बिल्कुल, और चाइना उनका बस चलता है, वो कर रहे हैं वो। लेकिन आ, अगर इस तरह की बातें करनी हो तो पहले अपने पांव पे खड़े होते हैं। मैंने आपको बताया है कि आईएमएफ वाले बेचारे देखते होंगे बैठ के वॉशिंगटन डीसी में, यार छब्बीसवां प्रोग्राम है इनका, लेकिन कर्जा लेने रोज आ जाते हैं, हर साल आ जाते हैं, लेकिन ये कि परमानेंट अपने पांव पे खड़े होने का कोई प्लान नहीं इनका। औरंगजेब साहब भी मेरा मकसद या तो रिफॉर्म करें ना, कहते नहीं तीन साल चाहिए, वो यार जो आता है वो कहता है तीन साल, पीछे मुर्शिद पाक थे वो कहते हैं दस साल चाहिए मुझे pakistan को ठीक करने के लिए, दस साल चाहिए। कहते उस्मान बुजदार जैसा सौ बंदा मैं लेकर कहीं से आऊंगा तब pakistan ठीक होगा। पता नहीं कैसे मंसूबे ये बनाते हैं ये लोग।
सर वो इमरान खान से बात करने के लिए भी तो कहा है बिजनेस कम्युनिटी ने कराची में।
बिल्कुल, लेकिन इमरान खान साहब से बात तो उनसे बात तो तब करेंगे अगर इमरान खान साहब बात कर, करने के लिए राजी होंगे। उनके उनके मुताबिक आजकल फिर आजकल ये डिस्कस हो रहा है कि किस तरीके से उन्होंने बाजवा साहब को कहा था कि जो अपोजिशन को फांसियां दे दी जाए, इनको मुल्क से निकाल दिया जाए। अब तो उसके शवाहिद मिल रहे हैं। वो कहते हैं मैं इनके साथ शेक हैंड नहीं करूंगा। असेंबली जिसमें देखे ना खान साहब का रवैया क्या है, अगर वो इलेक्शन जीत जाए तो फिर इलेक्शन ठीक है, आर्मी चीफ उनकी मर्जी का हो तो वो आर्मी चीफ ठीक है, अगर जज उनकी मर्जी का है तो फिर वो ठीक है, वरना वो किसी से तो बात करके राजी ही नहीं है। उनके कौन से जमहूरी रवैये हैं, वो कौन से सियासतदान है, वो भी तो पकड़ के लाए गए थे। उन्होंने किसी ने कहा यार ये बंदा अच्छा है, is a handsome looking man, इसको यार प्राइम मिनिस्टर बना दो यार, ये चलता अच्छा है, बॉलिंग वगैरह अच्छी कराता है। कौन से उनके अंदर है लिए थी इस चीज की उन्होंने आज तक अब एक से ज्यादा सीट नहीं जीत सके आज तक वो एमएनए की, कौमी असम्बली की। उनको भी तो पकड़ के लाया था भाई खुद, बल्कि कहते हैं मुझे तो हुकूमती एजेंसियां कराती थी। उनके पास कौन सा सियासी तजर्बा है या जमहूरी वैल्यू।
बिल्कुल। हम्म।
वो तो मैडम ने शुक्र करें शादी कर ली, उन्होंने कहा मैं अरे मेरे से शादी करो तो वजीर आजम बन जाएगा। वजीर आजम तो बीबी बुशरा ने बनवाया था उनको, और दूसरे जो कुछ बूटों वालों ने उनको फौज बनवाया था, उनकी कौन सी सलाहियत है कि वो खुद कुछ कर सके। उनके पास जो सलाहियत थी वो उनको पता ही है जो है। उस्मान बुजदार उनका वसीम अकरम प्लस था, आज देखें वो किधर है, वो आज पता करें उनका। जब मेरे जैसा कोई बंदा क्वेश्चन करता है भाई कि आप ऐन के साथ ही हर चीज शुरू करके ले आते हैं जिनों के जरिए से, फिर चुप कर जाते हैं। अब तो साढ़े तीन साल की हिस्ट्री मौजूद है मुर्शिद पाक की, लेकिन
लेकिन
इसमें क्या किया जाए, हालात तो देखें, मैं हमेशा ये कहता हूं कि ट्रेड Bharat के साथ शुरू करो, रिलेशनशिप ठीक करो, बल्कि ना सिर्फ Bharat, सारे पड़ोसियों के साथ। बल्कि आज मैं आखिर में जो सबसे बड़ी चीज मैं बताना चाहूंगा, बड़ी जज्बाती बात थी मेरे लिए आज सुबह, मुझे मैं उसको फॉलो अप तो कर रहा था स्टोरी को, लेकिन आज मैं समझता हूं कि सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा जो Bharat के अंदर एक ऑपरेशन हार्ट का ऑपरेशन हुआ, आयशा रिशान बच्ची है पाकिस्तानी, और मेरे हीरो हीरो हैं बाला कृष्ण और डॉक्टर राव, दोनों डॉक्टर हैं। डॉक्टर के आर बाला कृष्ण उनका नाम है, कृष्णान, और दूसरा डॉक्टर सुरेश राव मेरे हीरो हैं। मेरा दिल करता है आज मेरा बस चले मैं उनके हाथ चूमूं जाके। उन्होंने इस बच्ची की हार्ट सर्जरी की है, पैंतीस लाख का खर्चा उन्होंने जेब से दिया है। बल्कि मैं समझूंगा कि pakistan के हर बंदे को उनका इंटरव्यू सुनना चाहिए। और डॉक्टर कृष्णान ने कहा है कि मैं उसको बिल्कुल यही समझता हूं जिस तरह मेरी बच्ची है, मेरी बच्चियों की तरह है। और उस बच्ची का ऑपरेशन किया है उन्होंने। आज Bharat के टीवी पे चैनल्स के ऊपर उसके बच्ची का इंटरव्यू चल रहा था। पीपल टू पीपल कितने एक दूसरे के साथ मोहब्बत है, मैं अपनी आंखों से चार दफा जाके देख रहा हूं। pakistan के अंदर पंजाब में देखा जाए तो वहां भी बिल्कुल आ, मैं मैं नहीं समझता कोई नफरतें हैं इतनी, या ना कराची बड़े शहरों के अंदर कोई Bharat के खिलाफ कोई लोग इस तरह बातें करते होंगे, पता है लोगों को। इसी तरीके से मैं वहां देख कर आया हूं pakistan, मैं बिलखसूस जाके बताता हूं कि मैं पाकिस्तानी हूं। इतना प्यार करते हैं, इतना गले मिलते हैं लोग जिसकी हद नहीं। अब तो मैं आज जो खासकर ये चेन्नई के अंदर एमजीएम हेल्थ केयर में जहां ये ऑपरेशन हुआ है आरजू, कि एक भारतीय बच्ची किसी का दिल जो है वो कराची आ गई, इससे ज्यादा जज्बाती क्या चीज हो सकती है। मैं समझता हूँ कि this is the extreme of humanity.
बिल्कुल।
मेरे ख्याल में ह्यूमैनिटी यही है। रिलीजन आपके पर्सनल मैटर है, और दूसरा आप परफेक्शन कहीं भी नहीं होती। हर हर सोसाइटी, हर कौम, हर मजहब के अंदर अच्छाइयां हैं, बुराइयां हैं, लेकिन मेरे ख्याल में दुनिया में अच्छे लोग ज्यादा हैं, तभी बैलेंस जो है अभी तक कायम है। लेकिन मैं आज शुक्रगुजार हूं उन लोगों का, चेन्नई एमजीएम हेल्थ केयर वालों का, जिन्होंने मजहब और रेस और नेशनैलिटी से ऊपर उठ के उस बच्ची का इलाज किया है। आ, उस बच्ची की हालत, और वो काफी अरसे से मरीज थी, पहले वो वहां से ट्रीटमेंट करा रही थी उस हॉस्पिटल से। डॉक्टर कृष्णान जो थे, के आर के आर कृष्णान, वो उसको पहले भी उसको ट्रीट कर रहे थे और उसका उसकी उसके हार्ट के अंदर इन्फेक्शन था और बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी थी। मैंने इसको फॉलो किया है, लेकिन my hat off to the people of Chennai MGM health care. मैं समझता हूँ कि सारा pakistan को शुक्रिया अदा करना चाहिए उनका कि उन्होंने इतने बड़े दिल, इतने बड़ा हौसला किया है, इतना पैंतीस लाख रुपए का जो है उन्होंने जो ऑपरेशन है वो फ्री किया है।
बिल्कुल।
मैं समझता हूँ कि मैं सारे pakistan को शुक्रिया अदा करना चाहिए उनका, और मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इतना प्यार और मोहब्बत का मुजाहरा किया।
बिल्कुल सर, ये ज़रूर हुआ है और यकीनन अब तो कहा जा सकता है वो लड़की या वो बच्ची बिल्कुल कह सकती है कि दिल है हिंदुस्तानी, उस पे अब कोई एतराज़ नहीं कर पाएगा। लेकिन सर
आरज़ू, मैं उस, उसका तो बच्ची आयशा का तो उसने तो कहा है, ज़ाहिर है कहेगी दिल है हिंदुस्तानी। मैं तो खुद पाकिस्तानी हूँ और हमेशा बुलंद आवाज के साथ कहता हूँ कि Bharat my second home है, Indore is my town there. मैं जाता हूँ और मुझे वहां पे लोग भाइयों बहनों और बच्चों की तरह ही समझते हैं जो मैं, और I feel like home, I feel like मेरे दिल में बिल्कुल आज तक, आप यकीन करें मैंने मेरे दिल के अंदर। और दूसरा एक और आरज़ू मैं बताऊंगा, लोग कई कहते हैं नहीं, देखिए मैंने अमेरिका में आके सारी चीजें देखी हैं, pakistan के अंदर तो वहां आपको पता है हमारे सिस्टम ऑफ एजुकेशन में या सोसाइटी में या मीडिया क्या क्या करता है। यहाँ आके रिलीजियस टॉलरेंस भी सीखी, जब उनके साथ 24 घंटे गुजारे अपने भारतीय भाइयों के साथ, तो पता चला है कि यार हमें डिफरेंस है ही नहीं है। हमें, मैं हमेशा आज भी ये कहूंगा हमारी सिमिलैरिटीज ज्यादा है, डिफरेंसेस कम है। तो हम जब भी देखा जाए तो सिमिलैरिटीज को देखना चाहिए। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं इस चीज का कि मुझे अमेरिका में आके इस चीज का मौका मिला। मेरी सोचें भी बिल्कुल ऐसी नहीं थी, ये मेरी सोचें चेंज हुई हैं इसमें। यहाँ मैं जरूर इस चीज को एडमिट करूंगा कि क्योंकि अल्टीमेटली मैं भी उसी माहौल में पैदा हुआ था और बिल्कुल, लेकिन चीजें अब कम हो रही हैं अब आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि देखिए मूवीज कल्चर सारा आ रहा है, अब चीजें कम आ रही है, सोशल मीडिया के जरिए बहुत चीजें कम हो रही हैं।
बिल्कुल।
और आज मैं जो खासकर मैंने आपको बताया जो आयशा का, जो आज मेरे लिए बड़ा जज्बाती दिन था, सुबह मैं उठा हूं जब मैंने उसको सारा देखा तो मैं मेरे मेरे दिल से दुआएं निकल रही हैं चेन्नई एमजीएम हेल्थ केयर वालों के लिए और डॉक्टर सुरेश राव के लिए। They are they are they are angels, they are angels.
बिल्कुल, बिल्कुल और यकीनन उन्हें बहुत लोगों की दुआएँ लगेंगी हिंदुस्तान से भी और pakistan से भी। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज Join किया।
My pleasure. Thank you.
Thank you so much. Thank you.
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह ये वीडियो आपको काफी पसंद आएगी और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, खासकर Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब के एनालिसिस जो कि हमेशा बहुत पॉजिटिव होते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। jai hind, jai Bharat।